पेट्रोल डाल के और आग जला के और चले गया। वो लड़का हमेशा नशा वशा करता है, सबके साथ यही करता है। उसका नाम shahrukh है।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि अच्छे ही होंगे। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं ankita नाम की एक लड़की पे हुए अत्याचार के बारे में, जो अमानवीय अत्याचार हुआ है उसके उसके बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, किसी के अंदर में इतना हिम्मत कैसे आ जाता है, कोई इतना हैवान कैसे हो सकता है, बताइए। जो घटना है यह jharkhand के दुमका जिला जिला की है। वहाँ पे ankita नाम की एक लड़की अपने दादा, अपने चाचा और दादी इन लोगों के साथ में रहती है, रहती थी। तो एक लड़का था shahrukh नाम करके, ठीक है, वो पिछले कुछ दिनों से उस लड़की को, ankita को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था, बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रहा था। किसी से, किसी थर्ड पार्टी के थ्रू से उसका नंबर कहीं से लिया, उसके बाद जाके फिर उसको कॉल कर करके परेशान करने लगा। वो उस, उसको मतलब कि बोला जा रहा, वो उसको मतलब कि बोलता था कि तुम अगर हमसे बात नहीं करोगी तो हम तुमको मारेंगे, पीटेंगे, ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे। मतलब
स्कूल ट्यूशन जाते थे आगे पीछे करता था। मैं नंबर किससे ले लिया, धमकी दे रहा था, बात नहीं करेगी तो ऐसे करेंगे वैसे करेंगे।
मतलब बहुत सारी, बहुत तरह की धमकियाँ। यार कोई भी बात करेगा अपने मर्ज़ी से बात करेगा, चाहे कोई लड़की हो, लड़का हो, कोई भी हो, अगर किसी से बात करेगा तो अपने मर्ज़ी से करेगा, किसी के ज़ोर ज़बरदस्ती में नहीं किया जाता है बात कुछ भी, ठीक है। और उसके बाद जो उसने किया है, जो जिस घटना को उसने अंजाम दिया, वो इतना ही, इतना क्या भयावह है। वो पता है क्या हो गया कि वो खा पी के सोई, ठीक है, वो उसको रात में फ़ोन किया कि हमसे बात करो, या जब ये मना कर दी, स्ट्रिक्टली मना कर दी कि इस तरह का कुछ भी नहीं होगा, तो वो पता है क्या किया, चार बजे सुबह, ठीक है, चार बजे सुबह उसके घर में आता है, खिड़की से उसके ऊपर में पेट्रोल छिड़क के फिर उसको आग लगा देता है।
सोए हुए थे अपने रूम पे, बाहर से पेट्रोल डाल के और आग जला के और चले गया।
बताइए कितना ही घिनौना काम किया है, कितना ही घिनौना काम किया है। चाहे कोई भी हो, किसी का भी वो मतलब कि लड़की है, किसी की बहन है, किसी की बेटी है, बहुत सारे होप हैं उस वो उसके साथ में, कितने सारे होप हैं, लेकिन ये लोग पता है अपना, अपना मतलब कि उल्लू सीधा करने के लिए, अपना काम के लिए, मतलब अपना पागलपन दिखाने के लिए, इतना पागल कोई कैसे हो सकता है, इतना मतलब सनकी, इसको सनकी प्रेमी कहते हैं, कैसे हो सकता है कोई ऐसा, कैसे कर सकता है? आप लोग अपना राय कमेंट में ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।